हेलो एवरीवन, स्वागत है आप सभी का हमारे semiconductor के वीडियो में। आज हम लोग नया टॉपिक स्टार्ट करने वाले हैं जिसका नाम है semiconductor. बहुत ही इंटरेस्टिंग टॉपिक है और आज के ज़माने में जो हम जितना आगे बढ़ रहे हैं, जितने ऊंचाइयों को छू रहे हैं, उसमें semiconductor का बहुत हाथ है। आप कहिएगा कि ऊंचाइयों को छूने में तो मेहनत का बहुत हाथ है, तो बहुत मेहनत से semiconductor पर काम हुआ है और आज हमारे आसपास अपने, हम अपने आसपास बहुत सारे ऐसे चीज़ों को देखते हैं जो semiconductor का ही एप्लीकेशन है, है ना। तो आज हम लोग इस वीडियो में semiconductor का, ये चूँकि लेक्चर वन है, तो semiconductor क्या होता है, semiconductor का क्या इंपॉर्टेंस है, कैसे ये हमारे लाइफ को प्रभावित करता है, इन सारे चीज़ों को आज के वीडियो में हम लोग देखेंगे। तो देखिए, semiconductor को अगर कहें ना कि मतलब ये बहुत ही माइक्रोस्कोपिक लेवल पे हमारे जीवन में एंट्री मार चुका है। आजकल हम लोग दिन रात हमारे हाथ में मोबाइल होता है, है ना, हम वीडियो रिकॉर्ड कर रहे हैं मोबाइल से ही कर रहे हैं, है ना। कंप्यूटर है, मोबाइल है, लैपटॉप है, जो भी चीज़ हमारे आसपास है सब में कहीं ना कहीं semiconductor का प्रयोग किया गया है। इवन कहें कि जो डिजिटल टेक्नोलॉजी है, हम लोग डिजिटली जो स्मार्ट होते जा रहे हैं, इसमें semiconductor का बहुत बड़ा हाथ है, ठीक है ना। जैसे कि अगर आप बात करते हैं, जैसे पहले ज़माने में होता था आपका सी एफ एल बल्ब, उसके पहले होता था फिलामेंट वाला बल्ब। फिलामेंट वाला बल्ब होता था तो क्या होता था कि उसमें बहुत ज़्यादा हीट एनर्जी जनरेट होता था, बहुत बहुत हीट एनर्जी हीट के रूप में लॉस होता था। फिर सी एफ एल बल्ब आया जिसमें थोड़ा कम एनर्जी। आज हम लोग और आगे बढ़ चुके हैं, वो क्या है, आज हम लोग एल ई डी में आ चुके हैं, L E D light emitting diode, है ना, ये भी एक semiconductor है। आजकल सरकार जो है सोलर एनर्जी को बढ़ावा देने पे जोर देती है, तो जो सोलर पैनल, सोलर प्लेट होता है, वो भी कहीं ना कहीं semiconductor का ही एप्लीकेशन है। वो भी क्या है आपका, कहीं ना कहीं semiconductor का ही एप्लीकेशन है। उसके बाद आज आप टीवी यूज़ करते हैं, पहले होता था बड़ा वाला टीवी, पिक्चर ट्यूब वाला, है ना, सीआरटी ट्यूब वाला, अब है हमारे पास LED TV, light emitting diode. Diode is a special purpose P N, क्या बोले, स्पेशल पर्पस semiconductor है। semiconductor से ही बनता है डायोड, यानी डायोड का बेसिक बिल्डिंग ब्लॉक semiconductor है। हर डिवाइस में छोटे-छोटे लेवल पे semiconductor का यूज़ किया गया है। मतलब हम लोग के हाथ में मोबाइल है, यहाँ से लेके चाँद पर चंद्रयान जो जा रहा है, ये सब में कहीं ना कहीं semiconductor का रोल है। और हमारे डिजिटल, डिजिटल लाइफ को और अच्छा और सुविधाजनक बनाने के लिए semiconductor का बहुत ही ज़्यादा यूज है। तो हम लोग देखेंगे कि semiconductor क्या होता है। देखिए, सबसे पहले इसका लिटरल मीनिंग हम समझेंगे। semiconductor एक वर्ड है सेमी और दूसरा है conductor, दोनों को कंपाइल किए तो क्या बन गया है आपका, semiconductor बन गया, ठीक है ना।
तो इसका मतलब क्या होता है, बचपन से जो डिफिनीशन हम पढ़ते आ रहे हैं उसी पे अभी हम जोड़ देंगे। मतलब जो डिफिनीशन हम बचपन से पढ़ते आ रहे हैं ना semiconductor का, अभी हम उस पर बात करेंगे। फिर आगे जाके इसका और अच्छा वाला डिफिनीशन, अच्छा मतलब और ज़्यादा क्या बोले स्मार्ट डिफिनीशन हम लोग आगे देखेंगे। तो सब लोग तैयार हो जाइए, अभी हम semiconductor का डिफिनीशन जो बचपन से पढ़ते आ रहे हैं वहीं से स्टार्ट लेंगे और फिर इस चैप्टर को हम लोग नई ऊंचाइयों पे ले जाएंगे, ठीक है। देखिए, एक क्या होता है conductor, एक होता है insulator और तीसरा है semiconductor. तो जो इसका नाम है semiconductor, सेमी का मतलब होता है अर्ध, मतलब आधा। तो कहेंगे semiconductor एक ऐसा मटेरियल है, क्या बोल रहे हैं, चूंकि इसका नाम में conductor लगा हुआ है तो हम लोग डिफिनीशन भी उसी हिसाब से लिखेंगे कि ये एक ऐसा conductor है जिसका कंडक्टिविटी, जिसका कंडक्टिविटी मेटल्स और नॉन मेटल, मतलब conductor और insulator के बीच में आता हो। मतलब ये conductor से कम, conductor से कम क्या बोले कंडक्टिविटी वाला होता है और insulator से ज़्यादा। मतलब ये एक ऐसा मटेरियल है जिसका कंडक्टिविटी का रेंज किसके बीच में लाई करता है आपका, conductor और insulator के बीच में। यही इसका डिफिनेशन होता है। इसको आप लोग जनरली मेटलॉइड के नाम से जानते हैं, तो ये उसी तरह का चीज़ है। मेटलॉइड को ही समझ लीजिए फिजिक्स में semiconductor कहा गया। तो कहेंगे semiconductor क्या है, तो semiconductor के बारे में हम लोग कहेंगे कि those substances, ये वो सब्सटेंस है, those substances which have, which have, ये वो सब्सटेंस है जिसमें those substances which have the, which have the conductivity, which have the conductivity, conductivity lying in between, किसके बीच में लाई करेगा, तो आपका दो मटेरियल है क्या, lying in between conductors and insulators, यानी conductor और insulator के बीच में इसका कंडक्टिविटी क्या होगा, लाई करेगा। Conductor और insulator के बीच में इसका कंडक्टिविटी लाई करेगा, ठीक है। ये वैसा सब्सटेंस है, ठीक है, आर semiconductors, हम लिख सकते हैं कि वही क्या है आपका semiconductor है, ठीक है। अब देखिए ये तो हम देख लिए वो semiconductor है। अब क्या है कि जो semiconductor है इसका क्या इंपॉर्टेंस है, तो हम लोग देखें क्या कह सकते हैं हम लोग यहाँ से, यहाँ से हम कह सकते हैं कि nowadays, nowadays, nowadays semiconductor, semiconductor, semiconductors have a very vast, have a vast application, vast application, क्या कहेंगे, वास्ट एप्लीकेशन, इसका बहुत ही वास्ट एप्लीकेशन है in our daily life, in our daily life, हमारे डेली लाइफ में इसका बहुत सारा वास्ट मतलब एप्लीकेशन है। जैसे लाइक जो हम लोग मोबाइल फ़ोन्स यूज़ करते हैं, लाइक क्या हम लोग लिखेंगे लाइक में भाई, तो लाइक में लिखेंगे जैसे सबसे पहले हमारा मोबाइल फ़ोन ही इसका एग्जाम्पल है। सबसे पहला जो यूज़ है हमारे मोबाइल फ़ोन का जो मदरबोर्ड होता है, मदरबोर्ड जो होता है, है ना, आ, उसमें जो हमारे लैपटॉप का मदरबोर्ड होता है उसमें डायोड, ट्रायोड ये सब यूज होता है, ये सब semiconductor है, है ना। उसके बाद, आ, उसके बाद आप बात करिएगा, आज हम एलईडी यूज़ करते हैं, एलईडी, एलईडी लाइट, है ना, एलईडी टीवी, हम लोग घिरे हुए हैं इस, इस यानी semiconductor के एप्लीकेशन से हम लोग क्या हैं, घिरे हुए हैं, ठीक है। अब कहिएगा कि semiconductor क्यों यूज़फुल है, क्यों इतना मतलब जैसे conductor भी था पहले से, तो conductor को यूज़ ना करके हम लोग semiconductor को क्यों यूज़ करते हैं, इसका क्या एडवांटेज है, इसको यूज़ करने से हमको क्या फ़ायदा मिला, है ना। तो आपको बताया ना कि जैसे आप सिंपल एग्जांपल लेते हैं एलईडी बल्ब का, बहुत ही कॉमन बच्चा बच्चा जानता है कि एलईडी बल्ब जो है उसमें एनर्जी का लॉस कम होता है, एनर्जी का लॉस क्या होता है, कम, और हमको ज़्यादा लाइट एनर्जी मिलता है, मतलब इलेक्ट्रिकल एनर्जी हाँ, ज़्यादा इफिशियंसी से लाइट एनर्जी में बदलता है, हीट एनर्जी के रूप में उसका लॉस ना के बराबर होता है, नेग्लिजिबल लॉस होता है। तो क्यों हम लोग यूज़ करते हैं semiconductor को, है ना, semiconductor क्यों डोमिनेट कर गया आज के तारीख में, तो इसका बहुत सारा मतलब बहुत सारा नहीं, बेसिकली दो कारण है इसका। सबसे बड़ा कारण क्या है ना कि semiconductor के कंडक्टिविटी को हम कंट्रोल कर सकते हैं, कंट्रोल जैसे conductor के कंडक्टिविटी को हम कंट्रोल नहीं कर सकते हैं, लेकिन semiconductor के कंडक्टिविटी को हम कंट्रोल कर सकते हैं। और एक बात की conductor में पोटेंशियल, मतलब दो पॉइंट के बीच का जो पोटेंशियल डिफरेंस होगा, अपना हम जानते हैं कि conductor में current higher to lower potential difference flow कर जाता है, कर जाता है। तो जब conductor में करंट फ्लो करता है उस तरीके से, तो फिक्स है कि जिधर पोटेंशियल का डिफरेंस होगा करंट को फ्लो करने के लिए उधर, अगर लेफ्ट से राइट है तो वैसे भी फ्लो करेगा और राइट से लेफ्ट है तब भी करेगा। तो कहने का ये मतलब है कि वहाँ पे करंट का डायरेक्शन conductor में किधर भी हो सकता है, मतलब कह सकते हैं कि बाई डायरेक्शनल फ्लो कर सकता है, ये पोटेंशियल डिफरेंस पे डिपेंड करेगा। लेकिन यहाँ पे क्या है कि करंट का डायरेक्शन एक ही होगा, मतलब यूनिडायरेक्शनल करंट का फ्लो इसमें होगा, एक डायरेक्शन में होगा दूसरे डायरेक्शन में नहीं होगा, है ना। ये बायसिंग में आपको पढ़ाएंगे हम, फॉरवर्ड बायसिंग रिवर्स बायसिंग, तो वहाँ पे ज़्यादा क्लियर होगा। तो ये आपको ध्यान रखना है, क्या ध्यान रखना है कि इसका क्या क्या सिग्निफिकेंस है भाई, क्या क्या सिग्निफिकेंस है, है ना। सिग्निफिकेंस कहने का मतलब ये क्यों हमारे लिए इंपॉर्टेंट है, सिग्निफिकेंस ऑफ semiconductor.
semiconductor का क्या सिग्निफिकेंस है, मतलब क्यों ये डोमिनेट कर गया है ना, क्या इसका एडवांटेज है, क्या इसका फीचर है, क्या इसका गुण है कि इसको हम लोग, आ, इतना ज़्यादा तवज्जो आज के तारीख में देते हैं। तो देखिए सबसे पहला सिग्निफिकेंस हम आपको बता रहे हैं वो ये है, लिखेंगे the conductivity, the conductivity of semiconductors, the conductivity of semiconductors है ना, the conductivity of semiconductors can be regulated, है ना। semiconductor के कंडक्टिविटी को हम क्या कर सकते हैं, रेगुलेट कर सकते हैं। क्या बोल रहे हैं, the conductivity of semiconductors can be regulated. कैसे? बाय कंट्रोलिंग, कैसे कर सकते हैं, by controlling, by controlling the, by controlling the amount of, by controlling the amount of charge carriers. अब देखिए कहिएगा कि ये क्या लिख दिए, तो बचपन में हम पढ़ते हैं, क्या पढ़ते हैं कि जो चार्ज कैरियर्स, बचपन में हम पढ़ते हैं किसी भी conductor में करंट बहता है फ्री इलेक्ट्रॉन्स के कारण, सुने होंगे ना, किसी भी conductor में जो करंट बहता है वो फ्री इलेक्ट्रॉन्स के कारण बहता है। तो आप कहेंगे कि फ्री इलेक्ट्रॉन क्या है, तो conductor में फ्री इलेक्ट्रॉन चार्ज कैरियर होता है। उसी तरीके से semiconductor में भी करंट बहता है तो चार्ज कैरियर होता है। उस चार्ज कैरियर का नाम देखिए हम बताते हैं आपको, उस चार्ज कैरियर का नाम है आपका, दूसरे कलर से हम लिख रहे हैं, होल्स और इलेक्ट्रॉन्स। यानी conductor में करंट बहाने के लिए केवल फ्री इलेक्ट्रॉन्स, इलेक्ट्रॉन्स रिस्पॉन्सिबल है, लेकिन semiconductor में कौन जिम्मेवार है चार्ज को फ्लो कराने के लिए? दो चीज, होल और इलेक्ट्रॉन। आप कहिएगा होल और इलेक्ट्रॉन तो हम जानते हैं कि इलेक्ट्रॉन के कारण चार्ज बहता है, हाँ करंट बहता है, इलेक्ट्रॉन चार्ज कैरियर है हम कह सकते हैं कंडक्टर्स में, यहाँ भी तो आ गया इलेक्ट्रॉन, लेकिन ये होल क्या है? होल भी यहाँ पे चार्ज कैरियर होता है। यानी ये दोनों चार्ज कैरियर के अमाउंट को कंट्रोल करके हम लोग किसी भी semiconductor में उसके कंडक्टिविटी को कंट्रोल कर सकते हैं कि हमको कब ज़्यादा करंट चाहिए, कब करे, कम करंट चाहिए। सोच लीजिए, कब ज़्यादा करंट चाहिए और कब कम करंट चाहिए, ये चीज़ हम रेगुलेट कर सकते हैं, है ना। ये चीज़ रेगुलेट करते हैं और विदाउट एनर्जी लॉस, मतलब हम अपने हिसाब से कंडक्टिविटी को बढ़ा घटा सकते हैं विदाउट एनी एनर्जी लॉस। ऐसा नहीं है कि ऐसा और नहीं होता था, जब semiconductor नहीं खोज हुआ था तो उसके पहले, उसके पहले आपका वैक्यूम ट्यूब होता था। वैक्यूम ट्यूब में ये काम होता था कि आप कंडक्टिविटी को कंट्रोल कर सकते थे। थर्मियोनिक इमिशन आप फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट में आपको पढ़ाया गया है, उसके मदद से हम लोग कंडक्टिविटी को कंट्रोल कर सकते थे। वहाँ भी एक ही डायरेक्शन में करंट बहता था, लेकिन वहाँ पर एक डिमेरिट क्या था कि वहाँ पे एनर्जी का बहुत ज़्यादा लॉस होता था।
मतलब हाई वोल्टेज पे काम होता था और एनर्जी का बहुत लॉस होता था। वो हमारे डिस्कशन का मुद्दा नहीं है, मतलब उस पर हम लोग चर्चा बस ये बता रहे हैं कि जब semiconductor नहीं था तो क्या था, semiconductor का काम कौन करता था उस समय। तो semiconductor का काम उस समय वैक्यूम ट्यूब करता था, जिसके कारण मतलब वैक्यूम ट्यूब का बहुत सारा प्रैक्टिकल डिमेरिट था, जिसके कारण वो काफ़ी महँगा पड़ता था और उसका इफिशियंसी बहुत कम था, क्योंकि हाई अमाउंट ऑफ एनर्जी उसमें लॉस होता था। उसमें भी यही काम होता था क्या कि हम लोग कंडक्टिविटी को कंट्रोल कर सकते थे, लेकिन उसके बदले में बहुत ज़्यादा एनर्जी का लॉस होता था। इसमें क्या है कि एनर्जी का लॉस नहीं होना है, एनर्जी का लॉस नहीं होना है, ठीक है ना। अब देखिए ये हो गया पहला जो इसका क्या बोले महत्व, महत्ता जो है कि इसको क्यों हम लोग यूज़ करते हैं आज के तारीख में, ये है कि हम लोग चार्ज कैरियर को, यानी चार्ज कैरियर यहाँ पे होल और इलेक्ट्रॉन होता है, होल क्या होता है चार्ज कैरियर के रूप में, इस पे इस राज से पर्दा उठेगा आगे के वीडियोस में, लेकिन यहाँ पे हम बता रहे हैं कि हम लोग चार्ज कैरियर के अमाउंट को कंट्रोल करके कंडक्टिविटी को रेगुलेट कर सकते हैं। ज़्यादा चाहिए तो ज़्यादा और कम चाहिए तो कम, ये बात। दूसरा क्या इंपॉर्टेंस है इसका भाई, तो देखिएगा दूसरा इंपॉर्टेंस है इसका, दूसरा इंपॉर्टेंस ये है कि the direction of current, the direction of current, the direction of current है ना, is unidirectional. Current का डायरेक्शन क्या होता है, यूनिडायरेक्शनल, मतलब एक ही डायरेक्शन में करंट बहेगा, उसके रिवर्स में करें, करेंगे तो करंट क्या होगा, नहीं बहेगा। इसको आप पढ़िएगा जब हम बायसिंग पढ़ाएँगे, एक टॉपिक होगा बायसिंग। बायसिंग में आप पढ़िएगा कि फॉरवर्ड बायस होगा, एक होगा फॉरवर्ड बायस, एफ बी मतलब फॉरवर्ड बायस, और एक होगा रिवर्स बायस। फॉरवर्ड बायस में करंट बहेगा है ना, और रिवर्स बायस में क्या होगा, नहीं बहेगा। तो उस तरीके से हम लोग वहां पे चर्चा करेंगे। तो ये एडवांटेज है semiconductor का कंडक्टर्स के ऊपर, क्योंकि insulator से तो बहता ही नहीं है, लेकिन conductor में क्या है, जैसे मान लीजिए आप एल्युमिनियम ले लीजिए, तो मान लीजिए एल्युमिनियम में क्या है कि भाई करंट, एक एल्युमिनियम का वायर इस तरीके से ले लीजिए, सिलिंड्रिकल तो जानते ही हैं होता है, ऐसे करंट बह रहा है, है ना, इस तरीके से कंडीशन को रिवर्स कर देंगे तो करंट ऐसे इधर इधर ना बह के इधर भी बहेगा, मतलब दोनों केस में संभव है, इधर से इधर भी करंट जा सकता है और इधर से इधर भी करंट जा सकता है। लेकिन semiconductor में ऐसा नहीं है, एक ही डायरेक्शन में करंट बहेगा, ठीक है, उसका रिवर्स डायरेक्शन में करंट नहीं बहेगा, है ना, क्योंकि वो रिवर्स बायस मोड होगा, फॉरवर्ड बायस में ही करंट बहेगा। ये बायसिंग भी हम आगे पढ़ाएँगे, अभी बस हम इंट्रोडक्शन दे रहे हैं, समझ लीजिए कि क्यों हम इसको प्रेफर करते हैं बाकी सारे कंडक्टर्स के ऊपर, ठीक है। तो ये आपको छोटा सा इंट्रो दिए हैं, आप इसको नोट करिए, फिर हम लोग आगे बढ़ेंगे। और एक बात और ध्यान रखिएगा कि मतलब पहले ज़माने में जब semiconductor नहीं था तो इसके जगह पे वैक्यूम ट्यूब यूज होता था, वैक्यूम ट्यूब थर्मियोनिक इमिशन पे बेस्ड था वो।
देखिए अब क्या है कि नेचर में जो semiconductor एग्जिस्ट करता है, ठीक है, वो प्योर फॉर्म में एग्जिस्ट करता है। तो दो टाइप का semiconductor आपको नेचर में, मतलब ये हम बता रहे हैं कि नेचर में जो semiconductor होता है ना, एक होता है आपका, देखिए semiconductor जो होगा, आप ऐसे कह सकते हैं कि जो आपका semiconductors होगा, है ना, तो semiconductors एक आपको मिलता है, ये टाइप नहीं बता रहे हैं, बोल रहे हैं कैसे मिलता है। semiconductor एक मिलता है एलिमेंटल फॉर्म में, एक कैसा मिलेगा आपका, एलिमेंटल फॉर्म में मिलता है semiconductor. और दूसरा किस फॉर्म में मिलता है आपका, कंपाउंड के फॉर्म में, है ना, कंपाउंड के फॉर्म में। एलिमेंटल फॉर्म में बात करिएगा तो सिलिकॉन हो गया, है ना, जर्मीनियम हो गया, सिलिकॉन हो गया, जर्मीनियम हो गया, ये सब। और कंपाउंड में जैसे गैलियम फॉस्फाइड, गैलियम और ये, है ना, ये सब जो होता है ना, ये सब कंपाउंड फॉर्म में जो होता है आपका मिलता है। इस तरीके से आप देखिए कि वो नेचर में क्या करता है, एग्जिस्ट करता है। कौन, semiconductor, ठीक है। एक चीज और लिख देते हैं कि before the discovery of semiconductor, लिख ही देते हैं वो बात, बस खाली आप अपने नॉलेज में रखिएगा। Before the discovery of semiconductor, semiconductors, discovery of semiconductors, यानी semiconductors के डिस्कवरी के पहले, semiconductors के डिस्कवरी के पहले क्या यूज होता था आपका, वैक्यूम ट्यूब्स यूज होता था। क्या यूज होता था, वैक्यूम ट्यूब्स, वैक्यूम, है ना, क्या यूज होता था भाई, तो लिखेंगे vacuum tubes were used, vacuum tubes were used, vacuum tubes were used. लेकिन क्या था उसके साथ, but, but there were lot of difficulties, but there were lot of difficulties, है ना, लेकिन उसमें बहुत सारा क्या था, डिफिकल्टीज था। क्या क्या डिफिकल्टीज था भाई, there were lot of difficulties like क्या क्या डिफिकल्टी था, तो सबसे पहला हमारा डिफिकल्टी था high energy loss, high energy loss, यानी सबसे बड़ा जो हमारा ये था वो क्या था, हाई एनर्जी लॉस, यानी एनर्जी का लॉस क्या होता था, बहुत ज़्यादा होता था। दूसरा रिक्वायरमेंट ऑफ हाई वोल्टेज, मतलब करंट को बहाने के लिए बहुत हाई वोल्टेज चाहिए, requirement of very high potential difference या वोल्टेज, पोटेंशियल डिफरेंस या फिर क्या लिखेगा, वोल्टेज। यही जब semiconductor आया, but now semiconductor, but now semiconductor, but now semiconductor, लेकिन अब जो है, जो semiconductor है, but now semiconductor has replaced, but now semiconductor has replaced the vacuum tubes, but the now the semiconductor has replaced the vacuum tubes. तो अब semiconductor क्या किया कि वैक्यूम ट्यूब को रिप्लेस कर दिया है, है ना, because, because it has, it has lesser या कह सकते हैं कि ऑलमोस्ट नेग्लिजिबल, लेसर कह सकते हैं या फिर क्या कह सकते हैं, almost negligible, almost negligible, almost negligible energy loss, energy loss है ना, energy loss. So its efficiency, इसीलिए इसका जो इफिशियंसी है, so its efficiency is quite high, so its efficiency is quite high, इसीलिए इसका इफिशियंसी क्या होता है, थोड़ा ज़्यादा होता है। So its efficiency is quite high, इसीलिए आज के तारीख में इसका यूज किया जाता है। जो भी हमारे आसपास बताए ना कि डिजिटली अगर आज हम लोग स्मार्ट होते जा रहे हैं तो उसमें semiconductor का बहुत बड़ा रोल है। अब देखिए, अब क्या ये तो हम देख लिए कि जो semiconductor है, जैसे अगर आप बात करिएगा, देखिए सबसे पहले आप बात करिए रेसिस्टिविटी का, बाकी सारे कंडक्ट अगर इसका तुलना करिएगा आप तो बाकी सारे मटेरियल से इसका तुलना करिएगा रेसिस्टिविटी का, तो सबसे ज़्यादा रेसिस्टिविटी किसका होता है, रेसिस्टिविटी यानी जो सबसे कम करंट को अपने से अंदर से फ्लो होने देता होगा, तो सबसे ज़्यादा रेसिस्टिविटी होगा किसका, insulator का। रेसिस्टिविटी सबसे ज़्यादा किसका होगा, इंसुलेटर्स का, ठीक है। और सबसे कम रेसिस्टिविटी किसका होगा भाई मेरे, तो सबसे कम रेसिस्टिविटी होगा किसका, कंडक्टर्स का, और इसका रेसिस्टिविटी बीच में लाई करेगा, इसी का फ़ायदा इसको मिलता है। कंट्रोलिंग वाला जो फैक्टर है ना, इसको बीच में रहने का ही फ़ायदा मिलता है उसको। उसके बाद आप बात करिए किसका, कंडक्टिविटी का, तो देखिए सबसे कम कंडक्टिविटी किसका होता है, सबसे कम कंडक्टिविटी किसका होता है, insulator का, है ना। बस इसी एरो को उल्टा करेंगे, insulator का कंडक्टिविटी सबसे कम, semiconductor का बीच में लाई करता है। semiconductor का क्या होता है भाई, बीच में लाई करता है। semiconductor का कंडक्टिविटी बीच में लाई करता है। और सबसे ज़्यादा कंडक्टिविटी किसका होता है, conductor का। तो conductor का चर्चा तो हम लोग करंट इलेक्ट्रिसिटी में करते हैं, यहाँ पे हम लोग का डिस्कशन का मुद्दा क्या है, semiconductor है, ठीक है। तो ये तो हो गया, हम लोग बात कर लिए माइक्रोस्कोपिक लेवल पे, मोटे तौर पे। लेकिन आखिर semiconductor में क्या खासियत होता है, उसके अंदर घुस के जब देखेंगे ना, उसको माइक्रोस्कोपिक लेवल पे, क्वांटम लेवल पे जब जाके ऑब्जर्व करेंगे, तो बहुत सारा ऐसा चीज़ है, बहुत सारा ऐसा कहानी है जो इसको बाकी सारे मटेरियल से अलग बनाता है। तो उसके लिए इसको हम लोग इसके क्या बोले, एटॉमिक लेवल पे जाके इसको देखेंगे, एकदम माइक्रोस्कोपिक, मतलब क्या कहें, एकदम छोटे-छोटे पैमाने पे जाके इसको जज करेंगे और देखेंगे तो देखेंगे कि there are lot of things जो इसमें अलग है, किससे, conductor और insulator के तुलना में इसमें बहुत सारा ऐसा चीज़ है जो अलग बनाता है इसको, और उसी के कारण इसका इतना इंपॉर्टेंस है। अभी तो मोटे तौर पे देख रहे हैं, लेकिन अगला जो हमारा टॉपिक है बैंड थ्योरी या एनर्जी बैंड इन सॉलिड्स, वो जो टॉपिक है ना, वो हमको semiconductor को माइक्रोस्कोपिक एटॉमिक लेवल पे उसको जज करके बताएगा, उसके प्रॉपर्टी को बताएगा, आखिर ये क्यों अलग है, क्या-क्या घटना इसके अंदर होता है, ठीक है। तो उसके लिए पहले आप इसका स्क्रीनशॉट लीजिए, फिर हम आगे बढ़ते हैं।
देखिए अब तो अब हम लोग किसका बात करेंगे, energy bands in solid. Solid में जो एनर्जी बैंड होता है उसका बात करते हैं। तो देखिए एनर्जी बैंड क्या होता है, देखिएगा ध्यान से बता रहे हैं। इसके लिए आपको थोड़ा सा बोर मॉडल में जाना पड़ेगा। बोर मॉडल क्या बताता है कि किसी भी इलेक्ट्रॉन का एनर्जी क्या होता है, तो जिस ऑर्बिट में इलेक्ट्रॉन घूम रहा है उसके मतलब उस ऑर्बिट के एनर्जी के बराबर ही उसका उस पर डिपेंड करता है। यानी हर एक इलेक्ट्रॉन का अपना एक डिस्क्रीट एनर्जी लेवल है। ऐसा कहना चाहते हैं कि हर एक इलेक्ट्रॉन का अपना एक डिस्क्रीट एनर्जी लेवल है। कब? जब एक अकेला एटम का आप बात करिएगा, आइसोलेटेड एटम का, क्योंकि बोर मॉडल में बताया गया है कि इन एन आइसोलेटेड एटम, किसी आइसोलेटेड एटम में जो एनर्जी एनर्जी है किसी भी इलेक्ट्रॉन का, वो किस बात पे डिपेंड करता है कि वो किस ऑर्बिट में घूम रहा है, किस ऑर्बिट में वो क्या हो रहा है, घूम रहा है। तो क्या लिखेंगे हम लोग यहाँ से, देखिए यहाँ से हम लोग लिखेंगे भाई मेरे कि इन एन आइसोलेटेड एटम, देखिएगा यहीं से कहानी स्टार्ट होगा और ये बहुत ही इंपॉर्टेंट कहानी है, है ना। ये आप समझ गए तो समझ लीजिए इस चैप्टर में बाकी सारा चीज़ समझने में आपको कोई दिक्कत नहीं होगा। और इसको, इसके लिए लोग बहुत जतन प्रयत्न करते हैं, उल्टा पुल्टा चीज़ पढ़ते हैं, लेकिन आपको यहाँ पे टू द पॉइंट बताया जाएगा in the most simplified way, ठीक है। क्या कह रहे हैं, इन एन आइसोलेटेड एटम, किसी भी आइसोलेटेड एटम में क्या होता है, किसी भी आइसोलेटेड एटम में the energy of electrons, the energy of electrons, the energy of electrons, जो इलेक्ट्रॉन का एनर्जी है, है ना, डिपेंड करता है, किस पे डिपेंड करता है, the energy of electron depends, है ना, किस पे डिपेंड करता है, depends on the orbit it is revolving, it is revolving in, है ना, जिस ऑर्बिट पे में ये घूमता है, है ना, आ, उसके एनर्जी पे क्या करता है, डिपेंड करता है। यानी ये बोर मॉडल, ये, ये बताया कौन हमको, ये बताए थे हमको नील बोर। आइसोलेटेड एटम में जिस ऑर्बिट में घूम रहा है उसका, उस मतलब कि क्या बोले कि उस पर उसका एनर्जी क्या करता है, डिपेंड करता है। जैसे आप बनाते हैं ना इस तरीके से, जैसे देखिए आप बनाते हैं क्या, आप बात करिएगा कि याद करिए, इस तरीके से आप बनाते हैं और कहते हैं ये ग्राउंड स्टेट हो गया, एन बराबर वन हो गया, एन बराबर टू हो गया, एन बराबर थ्री हो गया, एन बराबर फोर हो गया, एन बराबर फाइव हो गया, ठीक है। अब आप कैलकुलेट करते हैं हाइड्रोजन के लिए, तो यहाँ पे आप क्या कहते हैं, यहाँ पे एनर्जी होता है minus thirteen point six electron volt per atom होता है ना, इलेक्ट्रॉन वोल्ट पर एटम यहाँ पे एनर्जी होता है। आप ऐसा कहते हैं माइनस थर्टीन पॉइंट सिक्स, आप याद करिए। उसी तरीके से माइनस थ्री पॉइंट फोर है नहीं, जो इलेक्ट्रॉन यहाँ पाया जाएगा उसका एनर्जी माइनस थर्टीन पॉइंट सिक्स हम लिखते हैं। मतलब कह सकते हैं कि हर एक इलेक्ट्रॉन का एक अपना डिस्क्रीट एनर्जी लेवल है। डिस्क्रीट कहने का मतलब माइनस थर्टीन पॉइंट सिक्स होगा, उसके बाद आगे होगा, बीच में कुछ नहीं होगा। और ये डिस्क्रीट एनर्जी लेवल को हम लोग कैसे दिखाते हैं? एक लाइन से। कैसे दिखाते हैं हम? एक लाइन से दिखाते हैं, मतलब फिक्स है कि ये इसका एनर्जी लेवल हो गया है। तो हम क्या कहेंगे कि जो भी इलेक्ट्रॉन है उसके लिए एक अलाउड ऑर्बिटल है और उसका एक शार्पली डिफाइंड एनर्जी लेवल है। मतलब हम कह सकते हैं ना कि each electrons, each electrons, each electron has certain discrete energy level, certain discrete energy level, certain discrete energy level, certain discrete energy level. Each electron का क्या होता है? सर्टेन डिस्क्रीट एनर्जी लेवल होता है, है ना। Each electron has certain discrete energy level represented by, represented by sharp lines, represented by sharp lines. देख रहे हैं ना, इस शार्प लाइन से हम लोग उसको क्या करते हैं? रिप्रेजेंट करते हैं, शार्प लाइंस। ये कहाँ, ये सब कहाँ होता है? इन आइसोलेटेड एटम में, इन आइसोलेटेड एटम। लेकिन क्या नेचर में किसी भी सब्सटेंस में आइसोलेटेड अकेला एटम होता है? तो अकेला एटम का थ्योरी है, तो क्या सब में एटम अकेला होता है? नहीं, ऐसा नहीं है, अकेला एटम थोड़ी आपको मिलता है। हम क्या कहेंगे तो, तो फिर हम कहेंगे कि practically, practically, practically isolated atom, हम कहेंगे ना भाई कि practically isolated atoms do not exist, isolated atoms do not exist, isolated atom exist नहीं करता है, है ना। They exist in form of crystal. भाई सोडियम का क्रिस्टल एक थो थोड़े, एक तो सोडियम थोड़े मिलेगा आपको, NaCl है तो उसमें एक मोल लीजिएगा उसमें ढेर सारा सोडियम एटम होगा, ठीक है। तो they exist in form of crystals, in form of crystal किस रूप में वो आपको मिलेगा भाई? तो वो आपको मिलेगा क्रिस्टल के रूप में मिलेगा, है ना। वो आपको किस रूप में मिलेगा? वो आपको मिलेगा क्रिस्टल के रूप में, ठीक है। तो वो जब आपको क्रिस्टल के रूप में मिलेगा तो फिर क्रिस्टल फॉर्मेशन में क्या घटना घटता है? मतलब आइसोलेटेड एटम में तो ये बात हम बहुत आसानी से कर देते हैं, अकेला होता है तो, लेकिन जब क्रिस्टल बनेगा तो पड़ोसी मिलेगा, एक एटम को उसका पड़ोसी मिलेगा, ढेर सारा, समझ लीजिए कि ढेर सारा, अम, एटम आपस क्लोज आएगा तब जाके एक क्रिस्टल का फॉर्मेशन बनता है, होता है। तो ये क्रिस्टल का फॉर्मेशन है ना, यही हमको एनर्जी बैंड का कॉन्सेप्ट देगा, यही हमको क्या देगा? एनर्जी बैंड का कॉन्सेप्ट देगा। तो देखिए क्या लिखेंगे कि जब क्रिस्टल बनता है, क्या लिखेंगे? जब क्रिस्टल बनता है, है ना, तो क्रिस्टल में एटम आइसोलेटेड नहीं होता है। क्या लिखेंगे? In crystals, in crystals atoms are not isolated, Atoms are not isolated. Crystal में एटम आइसोलेटेड नहीं होता है, है ना। They are very close to each other, they are very close to each other, they are very close to each other, they are very close to each other. एक दूसरे के क्या होता है, बहुत क्लोज होता है। They are very close to each other, to each other, they are very close to each other. एक दूसरे के क्या होता है, बहुत क्लोज होता है, ठीक है ना। कितना, ऑफ अबाउट, ऑफ अबाउट कह सकते हैं ना, अकॉर्डिंग टू स्टैंडर्ड बुक दो एंगस्ट्रम से तीन एंगस्ट्रम के बीच का दूरी होता है एक एटम और दूसरे एटम के बीच में, है ना। और ये नज़दीक आने से क्या घटना घटता है, नज़दीकियां जब बढ़ेगी तो क्या घटना घटेगा, इस पे हम लोग चर्चा करेंगे। उसके पहले आप इसको नोट करिए, स्क्रीनशॉट लीजिए। देखिए तो क्या बोले कि जब क्रिस्टल बनता है तो क्रिस्टल बनने के दौरान एटम्स बहुत क्लोज आता है। भाई जब मान लीजिए कि सोडियम बना, सोडियम का क्रिस्टल बना, तो सोडियम में तो एक सोडियम होगा नहीं, ढेर सारा सोडियम होगा। तो जब सोडियम का क्रिस्टल बनेगा ना, तो सोडियम का क्रिस्टल जब बनेगा तो क्या होगा कि ढेर सारा सोडियम का एटम क्लोज आएगा। और इस क्लोज आने से होता क्या है कि आप सोचिए आप अकेले रह रहे हैं, आइसोलेटेड हैं, सुनने में कोरोना में लोगों को आइसोलेट कर दिया गया। तो जब आप आइसोलेटेड हैं, तो जब आप आइसोलेटेड हैं तो आपको बाहरी दुनिया से कोई मतलब नहीं, आपका एनर्जी एकदम आइसोलेटेड है, आपको किसी दूसरे से इंटरेक्ट नहीं करना है। लेकिन जैसे ही आपके आसपास लोग आएंगे तो आप लोगों से इंटरेक्ट करना चालू करिएगा, और इंटरेक्ट करना चालू करिएगा तो आपका अपना पोटेंशियल, आपका एनर्जी प्रभावित होगा, है ना। यही सेम काम सॉलिड्स पे भी होता है जब क्रिस्टल फॉर्मेशन होता है तो, यानी क्रिस्टल फॉर्मेशन में एटम्स क्लोज आता है, और जब एटम्स क्लोज आता है ना तो इंटरेक्शन होता है, और इंटरेक्शन से एनर्जी पे, जो एनर्जी हम लोग शार्पली डिफाइन कर दिए आइसोलेटेड एटम में कि, अ, minus thirteen point six, minus three point four electron volt, ये एनर्जी जो डिफाइन कर रहे हैं, ये शार्पली डिफाइंड एनर्जी में थोड़ा डिस्टर्बेंस होता है। और यही डिस्टर्बेंस जो होता है ना, वो हमको क्या बोले, यही डिस्टर्बेंस हमको, अ, एनर्जी बैंड के फॉर्मेशन की ओर ले जाता है। ये सारा खेल है क्रिस्टल का। और क्रिस्टल में क्यों भाई, क्योंकि एटम क्लोज आता है। एटम के क्लोज आने से क्या होता है, इंटरेक्शन होता है। किस तरह का इंटरेक्शन होता है ये हम देखेंगे, वहीं से हम लोग सीख जाएंगे कि एनर्जी बैंड क्या होता है। इस पे चर्चा हमको, इस पे चर्चा आपको हमारे अगले वीडियो में देखने के लिए मिलेगा। तब तक इस वीडियो को देखिए और अच्छे से नोट करिए, और फिर अगला वीडियो आपको देखने के लिए मिलेगा।